हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो यहाँ चंडीगढ़ में सुबह सुबह हल्की हल्की ठंड पड़ती है और यहाँ अब गर्मा गर्म पराठे खाने का मन करता है। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ बच्चों की टिफ़िन के लिए beetroot के पराठे या फिर कुकी कटर की हेल्प से मैं इनको शेप दूँगी या पूड़ी भी बना सकते हो आप। बट मैं बच्चों के टिफ़िन के लिए यहाँ पे कुकी कटर की हेल्प से मैं यहाँ पे बना रही हूँ उनके लिए डिफरेंट टाइप्स के शेप्स। जिससे वो इजीली खाएँगे और इंजॉय करके। तो यहाँ पे beetroot लिया था, उनको अच्छे से वॉश कर लिया एंड पिल ऑफ़ किया। उसके बाद में मैंने कद्दूकस की हेल्प से ग्रेट कर दिया उसको एंड फिर मैंने यहाँ पे ऑयल डाला एक कढ़ाई में। उसमें मैंने जीरा, यहाँ पे गार्लिक एंड चॉप की हुई छोटी छोटी मैंने ग्रीन चिल्ली ऐड की, फ्राई किया एंड उसके बाद में ग्रेट किया हुआ मैंने यहाँ पे डाल दिया था beetroot यानी चुकंदर। और फिर हमने इसको अच्छे से रोस्ट कर लिया। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाए ना, उसके बाद में ठंडा करना है। ठंडा करने के बाद में हमें इसको ग्राइंड करना है, क्योंकि अगर हम फ्राई नहीं करेंगे इसको तो इसकी तो हल्की हल्की खराश सी आती है, वो आने लग जाती है, वो अच्छी नहीं लगती। तो ये इस तरीके से अगर हम बनाते हैं ना तो खराश नहीं आती और बहुत ही टेस्टी लगता है ये। तो यहाँ पे मैंने इनको फ्राई कर लिया, थोड़ी देर के लिए रेस्ट के लिए मैंने इसको छोड़ दिया था ताकि ये थोड़ा सा गर्म था तो फिर हम ग्राइंड करेंगे तो अच्छे से नहीं हो पाएगा। यहाँ पे मैंने सॉल्ट भी ऐड किया था थोड़ा सा और थोड़ी देर के लिए मैंने इनको रेस्ट के लिए रख दिया था। सर्दियों में beetroot ज़रूर खाना चाहिए। beetroot से हमारा ब्लड सर्कुलेट अच्छा होता है, ब्लड भी बढ़ता है, बट जिनको शुगर डायबिटिक पेशेंट होते हैं उनको नहीं खाना चाहिए, इसलिए बट ये हेल्दी भी होता है, कभी-कभी खा सकते हो, पर डायबिटिक पेशेंट के लिए नहीं। तो यहाँ पे मैंने इनको डो रेडी कर लिया था और साथ में मैंने सारे मसाले उसमें थोड़ा ऐड कर लिए। डो के अंदर मैंने ग्राइंड किया हुआ मैंने beetroot का पल्प ऐड कर लिया एंड फिर उसको मैंने डो रेडी करने के बाद में एक सर्कल सा मैंने बेल लिया और मेरे पास यहाँ पे कुकी कटर डिफरेंट टाइप्स के थे। ये हार्ट शेप का है तो मैंने हार्ट शेप बनाया, सर्कल बनाया एंड स्टार बनाया। आप चाहो तो कोई भी शेप दे सकते हो, कटोरी भी इससे भी काट सकते हो। तो यहाँ पे मैंने इन सबको कट कर लिया एंड उसके बाद में मैंने यहाँ पे फ्राई कर लिया, क्योंकि बच्चे बार-बार बोल रहे थे मम्मा हमारी स्कूल में कोई कोई बच्चे कभी-कभी ना रेड रेड कलर के पराठे लाते हैं, कोई ग्रीन लाते हैं, तो मैंने चलो beetroot के हम ट्राई करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ट्राई ही किए और ये मेरे डिफरेंट टाइप शेप्स के बन गए और बच्चों को बहुत अच्छा लगा। तो आप अपने बच्चों को अगर बच्चे नहीं खाते तो इस तरीके से उनको खिलाएंगे तो वो हेल्दी भी रहेंगे और वो इंजॉय करके भी खाएंगे। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा please like share and subscribe ज़रूर करें। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, अगर कुछ कमियां हो तो कमेंट ज़रूर करके बताएं।